चलिए बनाते हैं आम के सीज़न में झटपट aam aur hari mirch ka achar, जो कि इंस्टेंट बनता है और इसको आप लंबे समय तक स्टोर करके रख सकते हैं। खाने में बहुत बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट होता है। आप सुबह सुबह इसको बच्चों को पराठे, पूड़ी, रोटी के साथ भी लंच बॉक्स में पैक करके दे सकते हैं। दाल और चावल के साथ ये अचार खाने में और भी ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हुए आज के इस अचार को हम बना लेते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर आधा किलो तोतापुरी आम और 250 ग्राम हरी मिर्च दोनों को काट के रखा हुआ है। आम मैंने धो के लिया है तो आप आम को धो के ही लें। और काटने के बाद इसमें डालूँगी मैं आधा चम्मच हल्दी पाउडर और साथ ही साथ डाल दूँगी मैं एक चम्मच नमक। हल्दी और नमक दोनों को आम हरी मिर्च में अच्छे से मिला देना है और मिलाने के बाद इसको हमें ऐसे ही छोड़ देंगे जिससे जो आम में पानी होगा वो पानी निकल आएगा। नमक हम इसलिए मिलाते हैं कि जो पानी होता है आम में वो नमक की वजह से निकल आता है। चलिए मसाला तैयार करते हैं। तो एक ग्राइंडिंग जार में डाली है मैंने आधा कप पीली वाली सरसों, एक चौथाई चम्मच मेथी दाना, एक चम्मच सौंफ। इसको पीस के रख लूँगी। आधा घंटे बाद आम ने यहाँ पर पानी छोड़ दिया है तो पानी को हम निकालेंगे नहीं, पानी के साथ ही अचार बनाएँगे। आम में डाली है मैंने एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच नमक। नमक आप टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं। और डाल दूँगी तैयार किया हुआ मसाला। पूरा मसाला हम इस्तेमाल कर लेंगे और अच्छे से सारे मसालों को आम और हरी मिर्च में मिलाते हुए मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा लहसुन भी डाल सकते हैं अगर आपको पसंद हो तो। मिलाने के बाद अब मैं इसमें डाल रही हूँ तेल। तो मैं इसमें कच्चा तेल इस्तेमाल कर रही हूँ। ये डाला मैंने एक कप कच्चा सरसों का तेल, इसको मैंने गर्म नहीं किया है। अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद हमारा सुपर टेस्टी, बहुत ही ज़्यादा यम्मी aam aur hari mirch ka achar बनके तैयार है। इसका जो टेक्सचर है वो भी बहुत ज़्यादा परफेक्ट आया है। तो अचार में अगर मसाला अच्छा नहीं होता है तो खाने में मज़ा नहीं आता है, इसलिए आप मसालों की जो क्वांटिटी है वो थोड़ा ध्यान रखें। ये हो गया अचार खाने के लिए तैयार। इसको करूँगी मैं एक कांच के कंटेनर में स्टोर, और इस अचार को आप लंबे समय तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। अगर आपको और ज़्यादा इसकी शेल्फ लाइफ लंबी करनी है तो इसमें आप थोड़ा सा तेल और बढ़ा सकते हैं। बहुत ज़्यादा टेस्टी बना है ये। आप भी इसको बनाइए, खाइए और कीजिए एंजॉय।